दीरे दीरे रे मना और दीरे सब कुछ होय माली सीचे सो घड़ा भाईरुत आया फड़ हो ओपिरा थोड़ी सबर कोई कर ले तो बुरो हाद सो ठलगा ओपिरा थोड़ी सबर कोई कर जातो बुरो हाद सो ठलगा तो ओपिरा थोड़ी सबर कोई कर जातो बुरो हाद सो ठलगा तो कर दो कर दो लिष में रावण लात चलाई भगत विभी सन छोटो वाई वो लंका चोड कर नहीं जातो बुरो हाद सो करगा वो लंका चोड कर नहीं जातो बुरो हाद सो कर जातो मेरा थोड़ी सबर कोई कर जातो बुरो हाद सो कर जातो मेरा थोड़ी सबर कोई कर ने तो बुरो हाद सो कर जातो मेरा थोड़ी सबर कर जातो कि जो अर्म, कर 좀 दो जो हुँआ है। प्रेलादे ने भगति कमाई हिरना कुस के दायन आई प्रेलादे ने भगति कमाई हिरना कुस ने दायन आई ओ राम नामने समझ जातो गुरोहाद सोच जा ओ राम नामने समझ जातो गुरोहाद सोच जातो गुरोहाद समस्च जातो घुड़ोहाद सोच जातो जातो गुरोहाद सोच जातो ठीक हिरना कुस ने भगति कमाई हिरना कुस आई गुरव पांडव दोनू लड़ाई प्रिष्ण स्री का समझावन आई कवी कहता है कि थोड़ी सबर कोई कर जातो बुरो हाद सो टल जातो यदि थोड़ी देर के लिए कोई सबर कर लेता तो बुरा हाद सो टल जाता है लेकिन सबर कोई नहीं करता है सडक पे चलते समय बड़ी बड़ी दुरगटना होती उनमें केवल सेकेंड मात्र के लिए रुकना होता है लेकिन लोग रुखते नहीं हैं और दुर गटना हो जाती है एक पलग लगती है और पड़ा चलता है कि फला व्यक्ति एक्सिडेंट में चला रही है और एक पल के लिए इदि ब्रेक कर लेता रुख जाता अपने आपके नेंत्रन रखता तो उससी तब जाने है कोरव और पांडवों में दोनों में युद्ध की बात चल रही है बगवान स्री कृष्ण समझाने के लिए गए और जाकर कहा भाई मांजाओ लड़ाई में फाइदा नहीं है लेकिन दुरियोदन ने कहा कि महाराज पांडवों को लड़ाई के बिना एक सुई की नोक टिकती है उतनी भी जगे नहीं मिलेगी जितनी भी लेनी है लड़ाई करके जीत के मेरे सेले बाकी में प्रेम से देने वालों में नहीं है दोनों में से एक बीजी समझ जाता तो वो भात सटल जाता लेकिन दोनों में से कोई माना नहीं तब महां भात के लड़ाई हुए ओरव पांडव दोनु लड़ाई कृष्ण शरीखा समझ आवन आई तो आगे क्या होता दोन आमाऊं एक समझ जातो वोरोहाद सोटल जातो और थोड़ी सबर कोई कर जातो दोनी देर सबर कोई कर जातो मुरो हां गुसो जड़ जातो कर दो जातो कर दो जातो राजा दस्रत वन में जाई शब्द भेदी बान चलाई जब राजा दस्रत वन में जाई शब्द भेदी बान चलाई जब राजा दस्रत वन में जारी डुगोई है जल के अंदर राजा दस्रत में बिना विचारे बिना सोच किये तुरंत जो है शब्द भेदी बान चलाई दिया यदि थोड़ा विचार किया होता कि यहां पे कोई मनुझ भी हो सकता है ज़रूरी नहीं है कि यह आवाज करने वाला जीव धीरन ही हो लेकिन वहां पे शरवन कुमार था और शरवन जब तीर लगी बेटा शरवन पाने डो पिलाए वन में माने प्यास लगी और जब शरवन ने कहा कि अंधे है मेरे मात पिता और उनको जल लेने के लिए आया था राजन वो क्यासे है उनको जल पिला देना ले धारी अब दसरत चालियो मात पिता के पास और अंदे माता पिता ने आहट से पहतान लिया कि ना सरवन की बोली लागे ना सरवन की चाल ना सरवन की बोली है ना सरवन की चाल है मैं केसे मालनों की शरवन है तब राजा दसरत ने कहा कि मैं राजा दसरत हूँ और श्रवण मेरे तीर का शिकार हो गया तब उन्होंने कहा कि हम जल नहीं पिये लेकिन राजन तो भी जब मृत्रियों को प्राप्त होगा तब तेरे बेटे पानी पिलाने के लिए विचार करने की बात थी विचार नहीं किया तब वो बेटों से अलग हो गया तब कभी कहता है राजा दसरत वन में जाई सब दे दीवान चलाई ओ बेटा सुन्यारों नहीं हो तो बुरो हाद सो तर जा तो फिरा थोड़ी सबर कोई कर जातो तो बुरो हाद सो तर जातो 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 गुरुजंबेश्वर भगवान की मोर्मुगुडवन्सिवाले बुरो हाद सो तर जातो झाल झाल भाल